Subscribe to our channel, press the bell icon that you can get every update instantly.
नमस्कार दोस्तों, तो आज हम पढ़ने वाले हैं अबाउट MYRIAD WINGED BIRD. अब MYRIAD WINGED BIRD क्या होता है? MYRIAD WINGED BIRD जो ये टाइटल है, इसका मतलब होता है काउंटलेस विंग्स वाला बर्ड। काउंटलेस यानी कि असंख्य, जिसको आप गिन नहीं सकते। तो MYRIAD WINGED BIRD ये जो टाइटल है, इसका मतलब ये है कि ऐसा पक्षी जिसके पंख इतने सारे हैं जिसको आप गिन ही नहीं सकते, असंख्य पंखों वाला पक्षी। ठीक है, तो इसके अंदर जो अबाउट the poet वाला पोर्शन है वो आप खुद पढ़ लेना, क्योंकि इसके अंदर समझाने वाला, एक्सप्लेन करने वाला कुछ भी नहीं है एज सच। तो हम शुरू करेंगे अबाउट the poem से। तो आइए शुरू करते हैं अबाउट the poem. तो ये जो पोइम है इसे ओरिजिनली तमिल लैंग्वेज में लिखा गया था, जो कि ADURI SATYAWATI DEVI ने लिखी थी। लेटर ऑन इसे के दामोदर राव ने इंग्लिश में ट्रांसलेट किया, जो कि फर्स्ट टाइम प्रतिभा इंडिया नाम की मैगजीन में 1981 में पब्लिश हुई। तो आप इसके अंदर तीन चीज़ें याद रखिए बस। पहली चीज़, ओरिजिनली इसे, अ, ADURI SATYAWATI DEVI ने लिखी थी। दूसरी चीज़, इसे ट्रांसलेट किया था के दामोदर राव ने। तीसरी चीज़, ये प्रतिभा इंडिया नाम की मैगजीन में 1981 में पब्लिश हुई। अब ये जो पोइम है ये देख लेते हैं कि ये किस चीज़ के बारे में या किस थीम पे लिखी गई थी। अब आप ये ध्यान रखना कि अभी जो मैं पढ़ाने जा रहा हूँ उसको आप अपनी थीम के अंदर यूज कर सकते हो। मतलब अगर आपको क्वेश्चन आ गया ऐसा कि MYRIAD WINGED BIRD की जो थीम है उसे एक्सप्लेन करो, तो आप ये जहाँ से अब मैं पढ़ाऊंगा वहां से आप उसे पिक कर लेना। तो ये जो पोइम है ये बेसिकली पोइट के क्रिएटिव फ्लो या पोइटिक फ्लो को रिप्रेजेंट करते हुए लिखी गई है। ठीक है, इसका थीम यही है। अब पोइटिक फ्लो का मतलब क्या होता है? तो पोइटिक फ्लो का मतलब ये होता है कि जब कोई पोइट कोई पोइम लिखने के लिए बैठता है, जब कोई पोइट कोई पोइम लिखता है, तो जिस फ्लो से वो उस पोइम को लिखता है उसको पोइटिक फ्लो या क्रिएटिव फ्लो बोलते हैं। कहने का मतलब ये है कि हर कोई पोइम नहीं लिख सकता, है ना, हर कोई पोइम नहीं लिख सकता। क्यों? Because हर किसी को ये पोइटिक फ्लो नहीं मिलता, हर किसी को ये पता ही नहीं चलता कि किस फीलिंग को किन शब्दों के साथ किस तरह से रिप्रेजेंट करना है, है ना। मतलब उनके पास पोइटिक फ्लो की कमी है, उनके पास पोइटिक फ्लो नहीं होता। बट एक पोइट के पास क्या होता है? पोइट के पास पोइटिक फ्लो होता है, जिस, जिसको यूज करके वो पोइम लिखने में बहुत आसानी महसूस करता है, जिसे यूज करके उसे पोइम लिखने में आसानी होती है। तो इससे पहले कि हम पोइम शुरू करें, मैं आपको ये बता दूं कि इस पोइम को पढ़ते वक्त अपने माइंड में ये रखना है कि इस पोइम के थ्रू पोइटेस अपने पोइम लिखने के प्रोसेस, या जिसे हम पोइटिक फ्लो बोलेंगे आगे, को अलग-अलग चीज़ों के साथ कंपेयर करके बताना चाहती है कि जब वो पोइम लिखती है तो उन्हें किन-किन चीज़ों का एक्सपीरियंस होता है।
ठीक है, जब वो पोइम लिख रही होती हैं तो उन्हें किन किन चीज़ों का एक्सपीरियंस होता है और वो उन्हीं एक्सपीरियंस को फिर अलग अलग चीज़ों के साथ कंपेयर करके पोइटिक डिवाइसेस का इस्तेमाल करके उसे एक्सप्लेन करती हैं। अब मैंने यहाँ पर एक टर्म यूज़ किया है पोइटिक डिवाइसेस। अब आप में से कुछ सोच रहे होंगे कि पोइटिक डिवाइसेस क्या चीज़ होती है, तो मैं आपको आसान भाषा में ये बता दूँ कि पोइटिक डिवाइसेस को हिंदी में या पंजाबी में अलंकार बोलते हैं। तो अगर आपने हिंदी पंजाबी में अलंकार सुना है, समझने में आसानी होगी। जिनको नहीं पता है उनको मैं ये बता दूँ कि अलंकार बेसिकली क्या होता है ना, कि जैसे आप अगर फीमेल जेंडर को देखोगे तो वो अपने आप को संवारने के लिए, सजने के लिए जिन चीज़ों का इस्तेमाल करती हैं उन्हें उनका अलंकार बोलेंगे। वैसे ही अगर आप मेल जेंडर को देखोगे तो वो जिन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे वॉच हो गया, गॉगल्स हो गया, ये सब चीज़ें, तो उन्हें उनका अलंकार बोलेंगे। तो ये तो ह्यूमंस के साथ हो गया। इसी तरीके से पोइम के साथ में, एसे राइटिंग के साथ में, स्टोरी राइटिंग के साथ में, या किसी भी क्रिएटिव फील्ड के अंदर कुछ अलंकार होते हैं। ठीक है, वो क्या काम करते हैं, वो उस सीधी सपाट पोइम को और ज़्यादा सुंदर बनाने का काम करते हैं। जिसे आप ऐसे समझ सकते हो ना कि पोइम्स जो हैं वो घुमा फिरा कर किसी तरीके से लिखी जाती हैं, वो बस अलंकारों के इस्तेमाल से ही लिखी जाती है। जैसे अगर किसी पोइट ने किसी पोइम के अंदर लिखा है कि उसका चेहरा चाँद के समान सुंदर है, तो वो सीधा भी लिख सकता था कि वो बहुत सुंदर है, लेकिन उसने क्या किया, उसी चीज को किस तरीके से लिखा कि उसका चेहरा चाँद के समान सुंदर है। ठीक है, her face is beautiful as if she is moon. ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि उसने, अ, जो है अलंकार का, उसने पोइटिक डिवाइस का इस्तेमाल किया है, जिससे कि पोइम और ज़्यादा सुंदर, एक्सप्रेसिव और मीनिंगफुल बनाने की कोशिश की है उसने। तो अब हम एक एक लाइन को इंटरप्रेट करके समझते हैं कि पोइटिस क्या कहना चाहती है। तो इसकी जो फर्स्ट लाइन है, इसमें लिखा हुआ है कि word is a child's play. ठीक है, क्या लिखा है, word is a child's play. Word का मतलब हमें पता है क्या होता है, शब्द। चाइल्ड्स प्ले का मतलब क्या होता है, चाइल्ड्स प्ले का मतलब होता है बच्चों के का खिलौना। ठीक है, तो word is a child's play. तो इसमें सबसे पहले आप अपनी नोटबुक में ये लिख लो कि यहाँ पर पोइटिक फ्लो को पोइट ने वर्ड कह के रिप्रेजेंट किया है। मतलब कि अगर इस पूरी लाइन जो कि है word is a child's play, उसमें से आप एक बार के लिए मान लो कि वर्ड आपने हटा दिया, तो अब आप वर्ड की जगह पे उसे फुलफिल करने के लिए क्या रखोगे, तो आपको वहाँ पे लिख रखना क्या है, पोइटिक फ्लो। यानी कि हकीकत में वो ये कहना चाहती है कि poetic flow is a word's play, लेकिन उसने पोइटिक फ्लो को हटा के उसकी जगह पे वर्ड लिखा है वहाँ पे। ठीक है, मतलब कि poetic flow is equal to word here. तो पोइट क्या करती है, वो फर्स्ट स्टेंजा में सबसे पहले हमें ये कहती है कि आप इमेजिन करो कि एक बच्चा अपने टॉयज के साथ खेल रहा है। अब मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि अगर कोई बच्चा या हम ही जैसे बचपन में थे या अब भी हैं, तो अगर हम अपने खिलौनों के साथ खेलते हैं या कोई भी गेम खेलते हैं तो क्या हमें उस गेम को खेलते टाइम कोई, कोई परेशानी होती है? या जब हम बच्चे थे तो हम अपने खिलौनों के साथ जब खेलते थे तो हमें अपने खिलौनों के साथ खेलते हुए कोई परेशानी होती थी क्या? या फिर हमें ऐसा करना पड़ता था कि आज हमें भाई शाम को अपने खिलौनों के साथ खेलना है तो हम क्या करेंगे, हम पहले से तैयारी करके रखेंगे, हम पहले से मेहनत करके रखेंगे, हम पहले से एक पूरे नोट्स बना के रखेंगे कि भाई हमको शाम को ऐसे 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 खेलना है, ठीक है। हमें ये सब कुछ नहीं करना पड़ता है। शाम को हम जाते हैं, बैठते हैं, अपने खिलौनों के साथ खेलते हैं। मतलब कि हमारा खिलौनों के साथ खेलना बहुत ही आसान काम है, ठीक है, हमें कोई मुश्किल नहीं होती, ठीक है। तो वही कह रही है कि फर्स्ट स्टेंजा में सबसे पहले हम ये इमेजिन करके चलेंगे कि एक बच्चा अपने टॉयज के साथ खेल रहा है, तो क्या उसे उस गेम में कोई मुश्किल आएगी? क्या उसे उसके साथ खेलने के लिए तैयारी करनी पड़ेगी? नहीं ना। सो इसी तरह पोइम लिखना भी मेरे लिए इतनी ही आसान, नेचुरल और स्पॉन्टेनियस चीज़ है। मुझे कोई मुश्किल नहीं आती पोइम लिखने में, बहुत आसान है, बहुत नेचुरल है, बहुत स्पॉन्टेनियस है। स्पॉन्टेनियस का मतलब क्या होता है? स्पॉन्टेनियस वो चीज़ें होती हैं जिनके लिए आपको तैयारी करना नहीं पड़ता, आप एट द मोमेंट उस चीज़ को कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि अगर किसी, कोई क्रिकेट खेलने में बहुत अच्छा है तो उसे क्रिकेट, मतलब अगर आप उसको कभी भी कह दोगे कि भाई चल तू बॉलिंग करा के दिखाया, चल तू बैटिंग कर, वो तुरंत कर देगा, ठीक है। उसको इसके लिए फालतू में किसी तरीके की प्रेपरेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो वही ये कहती है कि इसी तरह पोएम लिखनी भी मेरे लिए इतनी ही आसान, नेचुरल और स्पॉन्टेनियस चीज़ है। तो इसीलिए ये मेरे लिए चाइल्ड्स प्ले के जैसी चीज़ है, आसान, नेचुरल और स्पॉन्टेनियस, ठीक है। अब ये तो थी पहली लाइन जो कि है word is a child's play. अब सेकंड लाइन है a dove creeps into me when I caught in the midst of the alphabet that I gently revolves around my head. Dove का मतलब क्या होता है? डव का मतलब आप लिख लो सफेद रंग का जो कबूतर होता है उसे डव बोलते हैं। मिडेस्ट का मतलब होता है बीच में, ठीक है, मिड, मिड को मिडेस्ट कहते हैं, ठीक है, यहाँ पे मिडेस्ट का है पोइटिक लैंग्वेज में। तो मिड, मिड का मतलब होता है बीच में, जेंटली यानी सॉफ्टली, ठीक है, बहुत ही सॉफ्ट तरीके से। तो सेकंड लाइन है a dove creeps into me when I caught in the midst of the alphabet that gently revolves around my head. अब जैसे मैंने आपको पहले बताया कि पोइट ने यहाँ पोइटिक फ्लो को वर्ड कहा है और वर्ड को फिर वो अलग-अलग चीजों से रिप्रेजेंट करेगी। मतलब पहले उसने पोइटिक फ्लो की जगह पे वर्ड यूज किया है, अब आगे वो वर्ड को भी अलग-अलग तरीके से लिखेगी। तो इस लाइन में भी आप नोट कर लो कि यहाँ पर पोइट ने वर्ड को डब कहा है, ठीक है, सफेद कबूतर। अब यहाँ पर पोइट ने एक मेटाफर यूज किया है।
मेटाफर क्या होता है? मेटाफर एक पोइटिक डिवाइस है जिसका सीधा सा मतलब ये होता है कि आप दो अलग-अलग तरह की चीज़ों को आपस में कंपेयर कर रहे हो, ठीक है। जैसे यहाँ पर पोइट ने वर्ड को और डव को आपस में कंपेयर किया है। अब वर्ड अलग चीज है, ठीक है। वर्ड क्या है? वर्ड अल्फाबेट्स का एक, एक जो है बहुत सारे अल्फाबेट्स को आप जब मिलाकर कोई मीनिंगफुल चीज लिखते हो तो उसे वर्ड कहते हैं। डव क्या है? डव एक पक्षी है। तो दोनों अलग-अलग चीजें हैं, दोनों का आपस में कोई रिलेशन नहीं है। तो दोनों चीजों को जब कंपेयर करके एक जगह पे दिखाया गया है तो उसे हम मेटाफर बोलेंगे। इसे आप लिख लो क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है पोइम के अंदर कि आपको पता होना चाहिए कि उसके अंदर कौन से पोएटिक डिवाइसेस का इस्तेमाल हुआ है, क्योंकि ये पेपर में एक नंबर का क्वेश्चन तो इससे बनता ही है। तो यहाँ पर पोइट ने एक मेटाफर यूज किया है वर्ड, उसने वर्ड को डव का कहकर एक मेटाफर यूज किया है। अब हमें यहाँ पता है कि डव यानी वाइट कबूतर, ये सिंबल ऑफ पीस होता है। तो यहाँ पर पोइट कह रही है कि जब कभी भी मैं शब्दों के बीच में फंसती हूँ, शब्दों के बीच में कब फंसेगी? जब वो पोइट्री लिख रही होगी, वो पोइम लिख रही होगी। तो जब कभी भी मैं शब्दों के बीच में फंसती हूँ, whenever I caught in the midst of the alphabet, जब कभी भी मैं पोइम लिखने बैठती हूँ और शब्दों के बीच में फंसती हूँ, तो जो शब्द हैं क्या करते हैं, वो जेंटली यानी कि सॉफ्टली मेरे सिर के चारों ओर रिवॉल्व करने लग जाते हैं। मतलब क्या है इसका कि जब कभी मैं पोइम लिखने बैठती हूँ और शब्दों के बीच में फंसती हूँ तो शब्द मेरे सिर के चारों तरफ घूमते रहते हैं, यानी कि मुझे शब्दों को ढूँढने के लिए बहुत दिमाग नहीं लगाना पड़ता, बहुत मेहनत नहीं करनी पड़ती, शब्द मेरे चारों तरफ घूमते रहते हैं, मैं बस उसे पिक करती हूँ और पुट कर देती हूँ अपनी पोइम के अंदर में। और क्या होता है इसके साथ ही, a dove creeps into me, मतलब डव क्या है, पीस का सिंबल है। तो इसी तरीके से यहाँ पे उसे सिंबलाइज क्या कर रही है कि जब मैं पोइट्री लिखती हूँ, जब मैं पोइम लिखती हूँ तो एक पीस की फीलिंग मेरे अंदर आती है, मैं एक पीस एक्सपीरियंस करती हूँ, मैं शांति सुकून महसूस करती हूँ, ठीक है। पोइम, पोइटेस ये कहना चाह रही है यहाँ पे। अब इसमें दूसरी चीज आपने ये समझनी है कि इस लाइन में पोइट एक और इमेजरी यूज कर रही है। इमेजरी भी एक पोइटिक डिवाइस है, जैसे पहले हमने मेटाफर देखा वैसे ही इमेजरी भी है एक पोइटिक डिवाइस। तो इस लाइन में जो पोइटेस है वो एक इमेजरी यूज करती है। इमेजरी कहाँ यूज करती है वो? जब पोइट, जब जो पोइम की लाइन है यहाँ पे, caught in the midst of the alphabets, जब मैं अल्फाबेट्स के बीच में फंसती हूँ, जिसका ये हिंदी अनुवाद है, तो डव यानी वर्ड्स सॉफ्टली एंड जेंटली मेरे सिर के चारों ओर घूमने लगते हैं। तो पूरे स्टेंजा की समरी यही है यहाँ पर कि पोइट बोलती है कि पोइटिक फ्लो यानी कि वर्ड्स मेरे लिए चाइल्ड्स प्ले की तरह है, बिल्कुल आसान, नेचुरल और स्पॉन्टेनियस। और जब भी मैं अल्फ़ाबेट्स के बीच में फंसती हूँ यानी कि पोइम लिखने बैठती हूँ तो वर्ड्स मेरे सिर के चारों ओर रिवॉल्व होने लग जाते हैं, यानी मुझे शब्द ढूँढने में परेशानी नहीं होती। और a dove creeps into me यानी कि मुझे बहुत सुकून मिलता है पोइम को लिखते वक्त। अब आते हैं सेकंड स्टेंजा पर। सेकंड स्टेंजा की लाइंस हैं, rolling in the cradle of fairy tales as I reach out for rabbit like moon's ear and crossing as usual cloud treasures while I enter into starry tents words became lullaby. अब इसमें ललबाई का मतलब क्या होता है? ललबाई का मतलब होता है लोरी, जो हमें सोते हुए हमारे पेरेंट्स सुनाते हैं, सुलाने के लिए जो लोरी सुनाई जाती है वो है, ठीक है। इसमें पोइट अपने पोइम लिखने के वक्त के एक्सपीरियंस को कंपेयर कर रही है, किससे? Rolling in the cradles of the fairy tale से। मतलब आप दो चीज इसमें नोट करना कभी भी। पहली चीज कि पोइम कंपेयर क्या कर रही है, एक चीज को अपने एक्सपीरियंस को कि मुझे क्या-क्या एक्सपीरियंस आता है उसे एक चीज से कंपेयर करती है हर एक स्टैंजा में, और दूसरी चीज कंपेयर करती है वर्ड को या पोइटिक फ्लो को कंपेयर करती है दूसरी, अ, किसी और चीज से। तो इसमें पोइट अपने पोइम लिखते वक्त के एक्सपीरियंस को कंपेयर कर रही है किससे? Rolling in the cradles of fairy tale से। मतलब जब मैं पोइम लिखती हूँ तो मुझे उतना ही आराम मिलता है जितना कि परियों की कहानियों के को सुनते हुए उनके पालने यानी कि झूले में झूलते हुए जितना मुझे मज़ा आता है, जिसमें झूलते हुए हम सपनों की दुनिया में खो जाते हैं और बहुत ही आनंदमयी हो जाते हैं, उसी तरह पोइम लिखते हुए भी मैं चाँद की दुनिया में पहुँचने लगती हूँ, जहाँ पर बादलों में छिपे तारे सोने चांदी की तरह नजर आते हैं, जिससे जो क्लाउड्स हैं, जो बादल हैं, वो किसकी तरह नजर आते हैं? स्टारी टेंट्स की तरह नजर आते हैं। स्टारी टेंट्स मतलब वैसा टेंट, टेंट तो हम सबको पता है क्या होता है, जो शादी ब्याह में लगता है, तो स्टारी टेंट नजर आते हैं, यानी कि वैसे टेंट जिनके अंदर में तारे लगे हुए हैं, ठीक है, तो वैसे टेंट लगने लगते हैं। तो इस स्टेंजा में पोइट ने सिमिली यूज किया है, ठीक है, एक जगह पर पोइट ने सिमिली यूज किया है। अब आपको कैसे पता लगेगा सिमिली कहाँ यूज किया है? तो जहाँ कहीं पर भी आपको एज, ए एस एज, इसे मार्क कर लीजिए, या लाइक, एज और लाइक दोनों में से कोई भी चीज आपको कहीं लिखी दिखे वहाँ पर समझ लो कि सिमिली यूज हुआ है। जैसे यहाँ पर, अ, जो पोइट है, पोइट ने कहाँ पे यूज किया है, यहाँ पर पोइट ने यूज किया है fairy tales as I reach out, यहाँ पर एज यूज किया है, एज I reach out, ठीक है। उसके बाद दूसरी जगह यूज किया है रैबिट लाइक मून्स ईयर में, ठीक है। तो इन दो जगहों पे सिमिली यूज किए पोइट ने, ठीक है। अब आते हैं थर्ड स्टेंजा पे। थर्ड स्टेंजा में क्या है कि while sleeping over dream lids of velvet flowery fragrance of silken youth Word approach me like a song in a season of wild blossoms. अब एक चीज हमें इसमें देखनी चाहिए जो कि मैंने आपको पहले भी डिस्कस की है आपके साथ, कि इसमें पोइट अपने पोइम लिखते समय के फीलिंग या एक्सपीरियंस को कंपेयर कर रही है, ठीक है। अब इसमें क्या कंपेयर कर रही है, इस एक्सपीरियंस को कंपेयर कर रही है वो सिल्कन यूथ और सॉफ्ट फ्रेग्रेंस ऑफ फ्लावर से। मतलब दोनों काम में सेम सॉफ्टनेस है, आराम है, और पोइटिक फ्लो को कंपेयर कर रही है song in the season of wild bloom से। मतलब बसंत के मौसम में जब फ्लावर्स खिलने लगते हैं ना, तो ये उसी चीज से कंपेयर कर रही है। एक ही कंपेयर कर रही है किससे, कि जब मैं सिल्कन यूथ में थी उस टाइम पे मुझे जो बेड पे जो सॉफ्टनेस लगती थी, पोइम लिखते टाइम मुझे ऐसा ही एक्सपीरियंस आ रहा है। दूसरी चीज कि जब मैं पोइम लिखती हूँ तो ये इतना ही नेचुरल है मेरा पोइम लिखना जितना कि नेचुरल है बसंत के मौसम के अंदर में फ्लावर्स का खिलना, फूलों में बाहर आना, बागों में बाहर आना, जितना वो नेचुरल है उतना ही मेरे लिए पोइम लिखना भी नेचुरल है, ठीक है। ये इस चीज को बोल रही है। मतलब इन टोटल पोइट कह रही है कि जब वो पोइम लिखती है तो उसे ऐसा फील होता है जैसे सोते वक्त वो एक सिल्कन यूथ हो और उनके सपनों में से फूलों की खुशबू आ रही हो, और पोइम लिखते वक्त शब्द उनके पास इतने नेचुरली आ जाते हैं जैसे कि बसंत के मौसम में फूलों का खिलना नेचुरल हो। अब यहाँ पर एक और चीज आप नोट कर लो कि यहाँ एक फ्रेज यूज हुआ है। फ्रेज क्या है? फ्लावरी फ्रेग्रेंस। अब फ्लावरी फ्रेग्रेंस का मतलब है जिसमें, जिसमें दोनों वर्ड्स की शुरुआत होती है एफ से, एफ से फ्लावरी, एफ से फ्रेग्रेंस। इसका मतलब है कि यहाँ पर एलिट्रेशन का यूज हुआ है। अब एलिट्रेशन भी एक पोएटिक डिवाइस है। अभी तक हमने कितने पोएटिक डिवाइस देखे? पहला हमने देखा मेटाफर, दूसरा हमने देखा इमेजरी, तीसरी हम देख रहे हैं एलिट्रेशन। यहाँ पे एलिट्रेशन यूज हुआ है, एलिट्रेशन का यूज हुआ है। तो एलिट्रेशन क्या होता है? एलिट्रेशन का मतलब होता है कि जब दो शब्द सेम वर्ड के साथ शुरू होते हैं तो उसे एलिट्रेशन बोलते हैं, ठीक है। और साथ में एक जगह ये भी लिखा हुआ है कि अप्रोच लाइक अ सॉन्ग, ये भी यूज हुआ है, मतलब वहाँ सिमिली का यूज हुआ है। कैसे, कैसे? Approach like a song, like शब्द हमने पहले एक और देखा था, पोइटिक डिवाइस देखी है लाइक, तो लाइक का मतलब लाइक या एज, ये दो चीजें जहाँ लगी हो उन्हें हम क्या बोलेंगे? सिमिली बोलेंगे। तो ये हो गया थर्ड स्टेंजा। अब मैं आपको इतना बता दूं कि आप अपने नोटबुक पे कुछ चीजें लिख लीजिए जो कि मैंने इंपॉर्टेंट बताई है, जैसे कि जिन शब्दों का मैंने मतलब बताया है आप उन शब्दों को लिख लीजिए, जो चीज़ें मैंने नोटबुक में नोट करने को बोली थी आप वो लिख लीजिए। अगर आपने कुछ नहीं भी लिखा है तो ये तो लिख ही लीजिए कि, अ, इस पोइम के अंदर में कहाँ कहाँ पे कौन कौन सी पोइटिक डिवाइसेस यूज हुई हैं, ठीक है, ताकि आप जब दोबारा से इसको पढ़ोगे, इसके टेक्स्ट को पढ़ोगे तो आपको इतनी मुश्किल नहीं आएगी ढूँढने में। तो थर्ड स्टेंजा तक हमने कर लिया। अब हम बात करते हैं फोर्थ स्टेंजा की।
तो फोर्थ स्टेंजा में लिखा है कि when I bid farewell to dreams in song subsuming myself in lonely journeys and relentless fires, word reassure me offering me mother's breast milk. अब इस स्टेंजा से पहले जो हमने जितने भी स्टेंजास पढ़े हैं, तो इस स्टेंजा से पहले वाले स्टेंजास में आप देखोगे कि आपको ऐसा लगेगा कि पोइट अपने पोइटिक फ्लो को कंपेयर कर रही है फेरी टेल्स की दुनिया से। मतलब इस दुनिया के बाहर की जो चीज़ें हैं, कहीं पे वो रैबिट लाइक मून्स ईयर से कर रही है, कहीं पे वो किसी चीज़ से कर रही है, कहीं किसी चीज़ से कर रही है, मतलब वो रियल वर्ल्ड की दुनिया से अपने पोइट, अपने एक्सपीरियंस को कंपेयर नहीं कर रही है। अब इस स्टेंजा में आप क्या देखोगे, इस स्टेंजा में वो अपने पोइटिक फ्लो को कंपेयर करेगी रियल वर्ल्ड से। वो स्टेंजा में क्या कहती है कि जब कभी भी वो लोनली फील करती है, ठीक है, डिप्रेस फील करती है। देखिए यहाँ पे लिखा है ना कि when I bid farewell to dreams in song subsuming myself in lonely journeys, जब मैं फील करती हूँ अपने आप को लोनली जर्नीज में एंड रिलेंटलेस फायर्स, ठीक है, तो जब भी लोनली फील करती हूँ, डिप्रेस फील करती हूँ, तो वर्ड्स मुझे फिर से कंफर्ट प्रोवाइड करते हैं। और उसने इसके लिए वर्ड को मदर के मिल्क से कंपेयर किया है कि जैसे एक बच्चे को उसके मदर का मिल्क उसे कंफर्ट प्रोवाइड करता है जब भी उसे भूख लगी होती है, जब वो परेशान होता है, उसी तरीके से जब मैं लोनली फील करती हूँ तो मुझे भी जो मेरे वर्ड्स हैं वो इतना ही कंफर्ट प्रोवाइड करते हैं। जो मेरा पोइटिक फ्लो है, जो मेरी पोइम्स हैं, वो मुझे उतना ही कंफर्ट जो है वो प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, ऐसा है। अब इसी तरह से फिफ्थ स्टेंजा में वो कहती है कि when I consume time timidly circling round like a like a spider and facing humiliations, humiliation मतलब शर्मिंदा, facing humiliations like a caterpillar that lost its ways, word became a school in itself. मतलब जब कभी भी पोइट एम्बेरसिंग या ह्यूमिलिएशन वाली सिचुएशन में होती है तो पोइटिक फ्लो या वर्ड उसके लिए खुद में ही स्कूल बन जाते हैं। अब स्कूल में क्या होता है, स्कूल में बच्चे सीखते हैं, तो इसी तरीके से उसे लर्निंग एक्सपीरियंस देते हैं वर्ड, ठीक है। मतलब जब भी उसे ऐसा लगता है कि वो किसी ऐसे सिचुएशन में है जहाँ पे उसे एम्बेरसिंग महसूस हो रहा है, ह्यूमिलिएशन महसूस हो रही है, तो उसके वर्ड जो है, उसके जो वर्ड हैं वो उसके लिए स्कूल बन जाते हैं, उसे लर्निंग एक्सपीरियंस देते हैं। तो इस स्टेंजा में पोइट ने दो सिमिलीज यूज की हैं, एक है सर्कलिंग राउंड लाइक अ स्पाइडर, यहाँ पे लाइक यूज किया है, और दूसरी है facing humiliations like a caterpillar, ठीक है, यहाँ पे भी लाइक यूज किया है। तो इसमें वो अपने आइडलनेस, यानी कि आइडल, आइडल क्या होता है, आइडल होता है, आइडल होता है सुस्ती, ठीक है, I D L E वाला आइडल, I D E L वाला ई ए एल वाला आइडियल नहीं, वो होता है आदर्श, जिसको आप देख के कहते हो कि भाई इसके जैसा बंदा होना चाहिए, ठीक है। I D L E होता है सुस्त, जिसको देख के कहते हो यार भाई तू ठीक है, तू अपनी जगह पे, मैं अपनी जगह पे ठीक हूँ, ठीक है।
तो इसमें वो अपने आइडलनेस, यानी कि जब वो कुछ नहीं कर पा रही होती है, उस सिचुएशन को, उस ह्यूमिलिएशन को स्पाइडर और कैटरपिलर के ह्यूमिलिएशन से कंपेयर करती है। जब वो अपना रास्ता भूल जाते हैं ना, स्पाइडर और और जो कैटरपिलर होते हैं जब वो अपना रास्ता भूल जाते हैं, तो उस वक्त से कंपेयर कर रही है, या कह सकते हैं कि रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। अब सिक्स स्टैंजा में वो कह रही है कि when I join nightingale clubs smelling poetry and enter the page of human history from the fret of life. Fret of life का मतलब क्या होता है ना, लाइफ के कंफ्यूजन, झल्लाहट, इसे फ्रेट ऑफ लाइफ बोलते हैं, ठीक है। Word cleanses, word cleanses me like a waterfall in a magnetic field of moonlight. Cleanses क्या होता है? क्लीन करना, साफ करना, धोना, ठीक है। तो मतलब जब कभी भी वो लाइफ की झल्लाहट या कंफ्यूजन या इरिटेशन में फंसी होती है, उस वक्त पोइट्री या पोइटिक फ्लो उनकी इस झल्लाहट को वाटरफॉल यानी झरने की तरह आकर धो देती है और वो फ्रेश फील करती है, ठीक है। तो ये इस पैराग्राफ में था। अब हम पहुंच चुके हैं लास्ट पैराग्राफ पे। तो लास्ट पैराग्राफ में पोइटेस कहती हैं कि word is a throat box, music treasure on my gentle loving palm as I float toward distant melodies of new horizons. मतलब वर्ड या पोइटिक फ्लो थ्रोट बॉक्स है, म्यूजिक ट्रेजर है, जो उसे एजुकेट भी करता है और एंटरटेन भी करता है। म्यूजिक क्या होता है? म्यूजिक हमें जनरली एंटरटेन करता है, लेकिन पोइटेस क्या बोल रही है कि म्यूजिक मुझे सिर्फ एंटरटेन ही नहीं करता है, वो मुझे एजुकेट भी करता है। और दोनों को कंबाइन करके हम क्या बोल सकते हैं कि म्यूजिक उसे एड्यूटेन करता है, ठीक है। और वो चाहती हैं कि वो और पोइट्रीज और मेलोडियस सॉन्ग्स लिखें और इस म्यूजिक ट्रेजर को और एनरिच करें, मतलब कि इस म्यूजिक ट्रेजर को और ज़्यादा धनी बनाएं। और इस तरह से वो इस म्यूजिक के रूप के जो MYRIAD WINGED BIRD हैं को और भी कलरफुल बनाएं और भी उसमें पंख लगाएं। मतलब कि उसने यहाँ पर म्यूजिक को या पोइट्री को एक बर्ड से कंपेयर किया लास्ट में और कहा कि इस कि मैं और भी पोइट्रीज लिखूं और भी पोइम लिखूं और भी अच्छे अच्छे सॉन्ग्स लिखूं, और उन सॉन्ग वो सॉन्ग्स क्या हैं? फेदर हैं। वो पोइट्रीज क्या है? फेदर है, जो कि उस बर्ड के फेदर्स में जाके जुड़ें और उसे और ज़्यादा एनरिच बनाएं, ठीक है। तो ये इस पूरी की पूरी पोइम के अंदर था। तो बस लास्ट में मैं आपको इतना ही बता दूं कि इस पोइम के अंदर है एक छोटी सी चीज़ है जिसे आप दिमाग में हमेशा रखिएगा कि इसमें पोइटेस कह रही है कि मेरे लिए पोइम लिखनी बहुत आसान है और मैं चाहती हूँ कि मैं और भी ज़्यादा पोइम्स लिखूँ ताकि ये जो पोइम या जो सॉन्ग्स का जो बर्ड है उसके अंदर, उसके पंखों में मेरे द्वारा लिखी गई पोइम्स या सॉन्ग्स जाके जुड़ जाएं और वो पंख और भी घने हो जाएं और भी बड़े हो जाएं। ठीक है, ये है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस पूरी वीडियो को देखने के लिए और समझने के लिए थैंक यू। और इसी तरीके से हमें सपोर्ट करते रहिए, मोटिवेट करते रहिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को। Thank you, thank you and have a nice day.